नमस्कार दोस्तों में नाम है विपिन और आज हम बात करेंगे अर्जुन चाहे के बारे में आपके हाठ हेल्थ से लेके आपके स्किन को साफ सुधरा रखने के लिए ये अर्जुन चाहल किस तरह से काम करती है आज हम इसके बारे में समझेंगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों आपने हो सकता है बहुत सारी वीडियोस देखी हो जिसमें लोग अरजुन छाल चाय के बारे में बात कर रहे हैं और इसको चाय पत्ती और दूद के साथ मिक्स करके इसका यूज करने के टिप्स दे रहे हैं दोस्तों मैं आपको पहली समझा दूँ आपने अगर मेरी वीडियो नहीं देखी है कि चाय किस तरह से आपको अंदर से खोकला कर सकती है आए बटन में लिंक है वो चेक करिएगा दूसरी चीज इसको कभी भी दूद के साथ या किसी और चाय पत्ती के साथ मिक्स नहीं किया जाता जब मैं अरजुन चाल चाय के बारे में बात कर रहा हूं तो मैं सिर्फ और सिर्फ पानी के साथ इसके उप्योग की बात कर रहा हूं इसका जो nature होता है दोस्तों वो ठंडा होता है और ये कफ और पित के जो दोश होते हैं या वो लोग जिनको कफ और पित बहुत ज़्यादा बड़ा होता है example जो overweight होते हैं जो थोड़ा सा भी चलते हैं सांस में दिक्कत आनी चालू हो जाती है heart की problem है liver की problem है गुसा बहुत जल्दी आ जाता है अलसर हो जाता है इवन पित के दोश के बढ़ने के कारण उनकी skin भी खराब हो जाती है जैसे pimples आना वगेरा वगेरा तो दोस्तों ये इन सब चीज़ों को ठीक करता है लेकिन किस तरह से ठीक करना है वो basic चीज़े आज हम समझेंगे अगर दोस्तों हम बात करें खून की सफाई की तो ये सबसे अच्छी औश्यदी है यूँ तो दोस्तों ये सैकडों सालों से यूज होती आ रही है लेकिन आज के corporate यूग में लोग इस चाय को भूल चुके हैं तो ये basically करती क्या है अगर आप खाली पेड सुभ इस चाय का सेवन करें तो ये आपके खून को साफ करता है कैसे आपके शरीर में स्प्लीन नाम का एक और्गन होता है उस और्गन को ये support करता है वो और्गन आपके खून को filter करता रहता है 24 गंटे और अगर आपका खून सा और एक ही चीज बोलते हैं भाई हम कुछ भी खाए हमें लगता ही नहीं फिर भी हम कमजोर ही रहते हैं या कमजोर ही दिखते हैं हमें क्या करना चाहिए उन लोगों के लिए अर्जुन चाल चाय सबसे अच्छी चीज है क्यों क्योंकि ये जटर अगनी को बहुत मजबूत क पीना ही पड़ेगा एक चीज में अर्जुन चाल सबसे अच्छा काम करता है वो है किसी भी चीज को रोकने की अब आप बोलोगे रोकने की ये क्या होता है एक्जाम्पल अगर आपका बॉड़ी वेट बहुत जादा बढ़ गया है तो उसको कंट्रोल में करता है आपका ज सबसे अच्छी खूबी दोस्तों यहीं है अर्जुन चाल की कोई भी नेगेटिव चीज अच्छी चीज की बात नहीं कर रहा नेगेटिव चीज आपके शरीर में हो और वो फैल रही हो तो अर्जुन चाल उसको रोकने का काम करता है इसलिए दोस्तों जब किसी की हड़ी तूदती थी पुराने पुराने बहुत पुराने समाने की बात कर रहा हूं तब वो अर्जुन चाल की पेस्ट लगाके उसको रैप कर देते थे हाथ को और फिर क्या होता था वो हड़ी अपने आप जोड़ जाती थी तो इसका मतलब क्या है एक तो यह रोकने का काम करता है और दूसरा यह हीलिंग का काम करता है बाहर से भी और अंदर से भी वो लोग जिनको डाइबिटीज की शिकायत है और हाई बीपी की शिकायत है दोस्तो इसमें कमपाउंड होता है उसको कहते है को एंजाइम क्यू टैन इसका काम क्या होता है बीपी को लो करना और बलड प्रैक्टिस यहीं होगी दोस्तों अगर आप आयरुवेदिक डॉक्टर के पास जाओ और प्रिस्क्रिप्शन में लिखवा के ले लो मैं आपको यह बात क्यों बोल रहा हूं क्योंकि हर एक का शरीर अलग है हर एक का खानपान अलग है तो अगर मैं अभी कुछ बताऊंगा हो सकता आपको सूट ना करें लेकिन डाइपटीज और हाई बीपी में यह बहुत ही अच्छी चीज है इसका उप्योग जरूर करना लेकिन आयरुवेदिक डॉक्टर की सला से वो लोग जिनको पीरेट्स में बहुत प्रॉब्लम होती है जैसे बहुत ज्यादा ब्लड निक का हो बॉडी में उसको यह रोकने का काम करती है तो जो लोग पीसी ओडी पीसी ओएस से परिशान है और साथ में पीरेट्स उनके लिए बहुत ही तकलीफ दाय होते हैं अर्जुन चाल जाए आपके लिए हैं मेर धातू जो लोग ओवरवेट हैं उन पे यह बहुत अच्छ हड़ी बोन को बहुत जारा स्ट्रॉंग करेगा यह कैल्शियम से भी जादा ताकतवर दोस्तों यकीन मानिये और शुक्र धातू यानि स्ट्रेंग्ट अंदर की ताकत लेके आएगा तो दोस्तों यह चार धातू है जिस पे अर्जुन चाल चाय बेहत अच्छा काम करती है तो दोस्तों यह थी आज की वीडियो लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करना आगे भी मैं और भी बहुत सारी इंफोर्मेटिव वीडियो लेके आऊँगा तब तक के लिए जैमा भरते